तो दोस्तों आज की इस video में हम बात करेंगे जो हमारा ड्राइविंग का लर्नर लाइसेंस होता है उसको हमें कहाँ से निकालना है और कहाँ से उसको हमें डाउनलोड करना होता है। जब हम RTO ऑफिस जाते हैं तो वहाँ पर जब हमारा लाइसेंस बनता है तो सबसे पहले हमारा लर्नर लाइसेंस बनता है, तो उसको हमें कहाँ से डाउनलोड करना होता है। तो उसको डाउनलोड करने के बाद आपको तीन तरीके बताने वाला हूँ। आप जो वहाँ पर मोबाइल नंबर दे के आते हैं आप उसके द्वारा भी उसको डाउनलोड कर सकते हैं, और वहाँ पर आपका जो मोबाइल नंबर होता है उस पर एक एसएमएस द्वारा आपका जो एप्लीकेशन नंबर है, आवेदन संख्या जिसे हम कहते हैं, वो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर भेज दिया जाता है। तो उसके द्वारा भी आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं और उसको उसको प्रिंट निकलवा के चाहे आप चाहें तो अपने फ़ोन या फिर लैपटॉप में उसको सेव करके भी रख सकते हैं, चाहें तो आप उसका प्रिंट निकल निकलवा के भी उसको कहीं पर यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए video में आज हम यही बताने वाले हैं कंप्लीट कि लर्नर लाइसेंस को प्रिंट कहाँ से करेंगे, कहाँ से उसको डाउनलोड करेंगे। तो दोस्तों video को शुरू करते हैं। तो चलिए चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन की तरफ।
तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने मोबाइल या फिर लैपटॉप में कोई भी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर गूगल क्रोम ब्राउज़र को यहाँ पर ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद यहाँ सर्च बार में आपको टाइप करना है सारथी परिवहन डॉट जी ओ वी डॉट इन, ये लिखकर आपको यहाँ पर सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद यहाँ पर आपके सामने वेबसाइट आ जाएगी, होम परिवहन सेवा मिनिस्ट्री ऑफ रोड। ये जो पहली वाली वेबसाइट है इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आ गया है। यहाँ पर आपको क्या करना है, ये जो ड्राइवर लर्नर लाइसेंस, यहाँ मोर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको अपनी स्टेट को सिलेक्ट करना है, जहाँ आपकी स्टेट है वो आप अपनी स्टेट यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। स्टेट सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पॉपअप आएगा आपके सामने, इसको यहाँ से आपको कट कर देना है। कट करने के बाद यहाँ से आपको एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं लर्नर लाइसेंस। इस वाले ऑप्शन पर जब आप आएंगे तो यहाँ पर आपको नीचे को एक ऑप्शन मिलेगा print learner licence form 3, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ आप जो आपका जो लर्नर लाइसेंस है वो आप तीन तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं। एप्लीकेशन नंबर द्वारा यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ से आप अगर आपके पास लाइसेंस नंबर जो आपका जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होता है उस पर आपका लाइसेंस नंबर और आप एप्लीकेशन नंबर दोनों सेंड किए जाते हैं। तो अगर आपके पास लाइसेंस नंबर है तो आप लाइसेंस नंबर डालकर भी यहाँ से निकाल सकते हैं। अगर ये दोनों चीज़ें आपके पास नहीं है तो आपने जो मोबाइल नंबर वहाँ पर दिया था वो मोबाइल नंबर को आप यहाँ पर डाल देंगे और यहाँ पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ को डालना है। तो डेट ऑफ बर्थ और मोबाइल नंबर दोनों यहाँ पर डाल के आप उससे भी निकाल सकते हैं। तो हम यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर द्वारा निकालने वाले हैं। तो चलिए इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के लिए आपको यहाँ पर क्या करना है, सिंपली यहाँ पर आपको जो आपका आवेदन नंबर है वो आपको यहाँ पर डाल देना है। डेट ऑफ बर्थ में आएंगे, यहाँ पर जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो आपको यहाँ पर डाल देना है।
डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर डालने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा सबमिट। सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं ओटीपी सेंड, जो आपने मोबाइल नंबर दिया है उस वाले मोबाइल नंबर पर आपके ओटीपी भेजा जाएगा, उसको आपको यहाँ से ओके करना है। ओके करने के बाद यहाँ पर आपको ओटीपी को फिल कर देना है। ओटीपी फिल करने के बाद यहाँ से आप सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे।
क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके सामने ये जो ड्राइविंग का लर्नर लाइसेंस है वो यहाँ पर पीडीएफ में आ चुका है। अब आपको इसको क्या करना है, आप इसको सेव करके अपने मोबाइल या लैपटॉप में रख सकते हैं। इसके पीडीएफ को आप यहाँ से प्रिंट भी कर सकते हैं और इसी लैपटॉप में या फिर मोबाइल में सेव कर सकते हैं। चाहें तो आप इसका प्रिंट भी निकलवा सकते हैं। तो दोस्तों आई होप video आपको पसंद आया होगा। अगर video पसंद आया हो तो video को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और ऐसे ही तरह तरह के video पाने के लिए हमारे जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लेना।